Naugachia सहित आसपास के लोगों के लिए खुशखबरी, अब एक फोन घुमाओ घर पर सामान पाओ। अब बाजार जाकर ही राशन खरीदने की क्या है जरूरत, जब ओई मार्ट है आपके लिए तैयार। ओई मार्ट के मोबाइल ऐप व वेबसाइट से करें खुलकर खरीदारी, पाएं होम डिलीवरी। संपर्क करें 8340371787, 7325052437।
GS news पर चल रहे प्रश्नोत्तरी प्रतियोगिता में आज का सवाल, इसरो 7 नवंबर को किस सैटेलाइट को लॉन्च करेगा जिससे बादलों के बीच भी पृथ्वी पर नजर रखी जा सकेगी? ऑप्शन ए EOS-1, option 2 EOS-02, option 3 EOS-03 या ऑप्शन 4 EOS-04। Video को रोककर अपना जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर दें। कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के साथ गोपालपुर व बीरपुर प्रखंड में चुनाव संपन्न, ईवीएम में कैद हुआ प्रत्याशियों का भाग्य। गोपालपुर प्रखंड के सभी 101 मतदान केंद्रों पर कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच शांतिपूर्ण व स्वच्छ मतदान संपन्न हुआ। कहीं से भी किसी प्रकार की घटना नहीं होने पर प्रशासन ने भी राहत की सांस ली है। कुछ बूथों पर ईवीएम में तकनीकी खराबी हो जाने के कारण कुछ देर मतदान में बाधा उत्पन्न हुई। बाद में प्रशासनिक पदाधिकारी द्वारा ईवीएम को ठीक कर दिया गया। नौगाछिया एसपी स्वप्नांजी मिश्रा ने स्वयं मतदान केंद्रों का निरीक्षण किया। सभी मतदान केंद्रों पर अर्धसैनिक बलों को तैनात किया गया था। मतदान हेतु सुबह से ही पुरुषों की तुलना में महिलाओं की भी खासी भीड़ मतदान केंद्रों पर देखी गई। वहीं कोरोना के कारण सभी बूथों पर सैनिटाइजर, ग्लव्स व टेम्परेचर मापने की व्यवस्था की गई थी, परंतु अधिकांश मतदान केंद्रों पर भी सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ गई। कैसा लग रहा है वोट करने के बाद?
अच्छा लग रहा।
पहले वोट की हैं? अच्छा, इस बार किन चीज़ों को आपने मुद्दा रखा, क्या सोचकर वोट की, क्या क्या चीज़ आपके मन में था, कैसा विधायक चाह रहे?
चीज़ है।
आपको लग रहा है कि बिहार में परिवर्तन होना चाहिए?
जी हाँ, लग रहा है।
क्या नाम हो आपका?
प्रीति रंजन।
गगन देवी।
कैसा लग रहा है वोट करके?
अच्छा लग रहा है।
इस बार कोरोना के बीच में इलेक्शन हो रहा है, कैसा लग रहा है आपको?
अच्छा लग रहा है, व्यवस्था अच्छी है।
आपने पहले वोट किया है यहाँ से, मतलब नौगछिया में वोट किया है पहले से और अभी में व्यवस्था में कुछ अंतर लग रहा है आपको?
हाँ हाँ। हाँ, बहुत अच्छी व्यवस्था है इस समय। जगह जगह अलग अलग काउंटर है हर चीज़ के।
सुरक्षा व्यवस्था कैसा है?
हाँ, सुरक्षा व्यवस्था भी अच्छी है।
अच्छा, कोई डरा है धमका नहीं
हाँ, कोई नहीं, कोई डरा धमका नहीं रहा।
चुनाव में वोट करके?
बहुत अच्छा है।
पहले भी वोट की हैं।
हाँ।
इस बार कोरोना को लेकर सरकार का गाइडलाइन है, क्या लग रहा है आपको, पालन किया जा रहा है कि नहीं?
हाँ, नहीं, पालन किया जा रहा है।
आपके बूथ पर पालन हो रहा है, मास्क सैनिटाइजर सब मिल रहा है?
हाँ हाँ। हाँ।
Naugachia का एकमात्र ऐसा स्थान जहां शादी विवाह मनाने का है संपूर्ण समाधान। होटल फूड प्लाजा के सोना ओपन मैरिज गार्डन, Naugachia का सबसे सस्ता और सबसे उत्तम व्यवस्था के साथ, जहां उपलब्ध है एसी नन एसी कमरे, मंडप, buffet counter, high tea, DJ floor, rotation light के साथ सभी आधुनिक व्यवस्था आपके लिए। आइए, आपका इंतजार है। होटल फूड प्लाजा के सोना मैरिज गार्डन, 0 माइल, Naugachia, Bhagalpur. संपर्क सूत्र 9661904817, 7992499821। 153 गोपालपुर विधानसभा। गोपालपुर विधानसभा में मतदाताओं में दिखा गजब का उत्साह, कड़ी सुरक्षा के बीच मतदान शांतिपूर्ण संपन्न। गोपालपुर विधानसभा में कड़ी सुरक्षा के बीच शांतिपूर्ण मतदान संपन्न हो गया। मतदाताओं के उत्साह ने पिछले 15 वर्षों में हुए विधानसभा चुनाव का रिकॉर्ड तोड़ दिया। कुल 1,54,088 मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया है। कुछ बूथों से ईवीएम में गड़बड़ी होने की सूचना आई, जिसे समय रहते ही ठीक कर लिया गया। मतदान प्रारंभ होते ही बड़ी संख्या में मतदाता मतदान करने आए, जबकि दोपहर बाद से मतदान की रफ्तार में कमी आ गई। बूथों पर एक दो स्थान छोड़कर कहीं से भी विवाद की कोई सूचना नहीं मिली। वहीं बताते चलें कि उच्च विद्यालय खैरपुर कदवा के बूथ संख्या 9 का ईवीएम 35 मिनट खराब रहने पर मतदाताओं का भीड़ बेकाबू होते जा रहा था। बेकाबू भीड़ को प्रबुद्ध ग्रामीणों और पुलिसकर्मियों ने कह सुनकर शांत कराया। बूथ 14 क पर लक्ष्मीनिया की वोट करने आई एक महिला ने बूथ पर मतदान करा रहे पदाधिकारी पर आरोप लगाते हुए ग्रामीणों को बताया कि हमें ईवीएम में वोट डालना नहीं आता था, तो बूथ पर प्रतिनियुक्त पदाधिकारी ने अपने मन से दूसरे प्रत्याशी के पक्ष में डाल दिया। जब इसकी शिकायत कुछ ग्रामीणों ने वरीय पदाधिकारी से फोन पर की तो तुरंत एसडीएम व सेक्टर मजिस्ट्रेट ने पहुंचकर सबों को समझा बुझाकर शांत किया। वहीं इधर पंचायत समिति मुकेश शर्मा ने बताया कि मध्य विद्यालय लोकमानपुर कदवा में भी करीब 1 घंटा ईवीएम खराब रहा था। उधर कदवा दियारा पंचायत के मतदान केंद्र उच्च विद्यालय कदवा में भी 3 बूथों का ईवीएम खराब रहा, जिससे बूथ संख्या 22 पर 15 मिनट, 16 पर 2 बार 45 व 23 मिनट मिलाकर करीब 1 घंटा 8 मिनट, 16 को पर 30 मिनट तक ईवीएम खराब रहने के कारण विलंब से मतदान शुरू हुआ। बाबा वोट करके जी
कितना?
डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिस में बड़ा बाबू थे हम पूर्णिया में, और रिटायर होने के बाद भी 3 महीना हमको रख लिया था कलेक्टर वहाँ।
जी। आपका नाम बाबा?
भुवनेश्वर प्रसाद शर्मा।
आपका एज?
एज 91 अभी है।
आपको बूथ पे आना पड़ा वोट देने के लिए?
नहीं, उसमें तो 88 है, वोटर लिस्ट में 88 है, फिर भी आना चाहिए 88।
बाबा एक जानकारी आपको भी होगी कि इस बार सरकार ने जो मतलब सीनियर सिटीजन हैं और जो बीमार हैं इनके लिए घर पर बूथ की व्यवस्था की थी, लेकिन आप
लेकिन बदमाशी है बीएलओ का, दस्तखत कराना गया था
जी जी,
लेकिन वोटिंग नहीं करवाया।
रजिस्टर में।
Naugachia बेहतर शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार के मुद्दे पर किया मतदान। विधानसभा चुनाव में पहली बार मतदान करने वाले मतदाताओं में काफी उत्साह देखने को मिला। पहली बार मतदान करने वाले मतदाता सुबह 10 बजे से अपने मतदान केंद्र पर पहुंचकर अपना मतदान किया है। खगड़ा के मतदान केंद्र संख्या 98 क पर अर्चना कुमारी ने कहा कि पहली बार मतदान करना बहुत आश्चर्यजनक रहा। वहीं उन्होंने शिक्षा की बेहतर स्थिति बनाने के लिए मतदान किया है। भारती कुमारी ने कहा कि एक दिन पहले ही वह मतदान करने के तरीके को सीख लिया था। वो काफी उत्साहित थी। वह सुबह नाश्ता किए बिना ही मतदान करने चली गई। वहीं भवानीपुर की आरती कुमारी ने कहा कि जिंदगी का पहला वोट जिसे दिया है, उम्मीद है वह क्षेत्र की बेहतरीन करने को लेकर जरूर तैयार होगा। सर्वोत्तम आनंद ने कहा कि पहली बार मतदान करने का अनुभव यादगार रहा है। मतदान करने के तुरंत बाद ही उसने एक सेल्फी ली और इसे फेसबुक पर पोस्ट किया। आप वोट करने आई, कैसा लग रहा है?
अच्छा लग रहा है।
अच्छा लग रहा है। किन मुद्दों को इस बार कोविड में वोट हो रहा है, आपको लग रहा है कि इससे कुछ प्रॉब्लम होने वाला था, वैसा कुछ हो सकता है आगे?
हाँ। हाँ, थोड़ा सा सावधानी बरता जाए तो सब ठीक ही रहेगा।
ठीक ही रहेगा। किन मुद्दों को आप इस बार चुनाव में देखकर वोट करेंगे?
विकास होना चाहिए आस पड़ोस का, और जैसा कि उम्मीदवार आए हैं सब ठीक ही कर रहे हैं।
आपको पता है कि कौन कौन उम्मीदवार हैं इस बार?
हाँ।
अच्छा, तो मतलब आपको लगता है कि यहाँ परिवर्तन होना चाहिए बिहार?
यहाँ का विधायक कैसा चाहते हैं?
हाँ,
कैसा विधायक चाहते हैं?
जो कि हमारे आस पड़ोस को अच्छे से बना सके, क्योंकि अभी ना ही सड़क अच्छे से बना सक है, और ये तो गली का बात हो ना, तो गली कोई भी अच्छे से बना नहीं है, और बस गांव का विकास करना चाहिए।
सरकार कैसा चाहते हैं?
सरकार वो शिक्षा पे ज़्यादा ध्यान दे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पीछे जा चुका है बिहार।
क्या नाम हुआ?
सर्वोत्तम आनंद।
कैसा लग रहा है? पहली बार वोट किए हैं, कैसा लग रहा है?
जी, बहुत एक्साइटेड फील कर रहे थे।
अच्छा,
किस आधार पे वोट किए आप?
यहाँ पे देखें कि जो है जब से मतलब देखे हैं तो सब चीज़ एक जैसा ही है। सोचे इस बार
कुछ परिवर्तन होना चाहिए।
हाँ, परिवर्तन होना चाहिए।
अच्छा,
मुद्दा क्या रहेगा?
मुद्दा तो वही रोज़गार होता है। अब हम लोग भी हो गए हैं तो अब रोज़गारी तो चाहिए ही।
क्या नाम हुआ?
सर्वोत्तम आनंद, भवानीपुर।
घर?
क्या नाम हुआ?
शिवम कुमार।
कैसा लग रहा है?
अच्छा फीलिंग आ रहा है।
अच्छा फीलिंग आ रहा है। पहली बार, इससे पहले वोट जब लोग देने जाते थे तो बाहर से देखते थे तो कैसा लगता था?
लगता था हमारा टाइम कब आएगा, हम कब चुनेंगे।
अच्छा, तो इस बार क्या सोचकर वोट करेंगे? विकास होगा मुद्दा या स्थानीय लोग होंगे मुद्दे, क्या होंगे, क्या होगा मुद्दा, क्या होगा?
नॉर्मली विकास होना चाहिए और
आपको लगता है कि बिहार जो है वो पिछड़े राज्यों में रहता है?
इतना भी तो नहीं, अगर नॉर्मली इंडस्ट्रीज के एरिया में देखा जाए तो पिछला है।
अच्छा, तो आप वोट में किन मुद्दों को दें?
परिवर्तन चाहते हैं या किस तरह का चाहते हैं?
आप परिवर्तन चाहते हैं? आपको लगता है बिहार में परिवर्तन होना चाहिए?
इन फ्यूचर तो परिवर्तन चाहिए ही,
यहाँ का स्थानीय विधायक कैसा चाहिए?
जो सब काम कर सके।
आयुक्त भागलपुर इंजीनियर आशुतोष हत्याकांड मामले में आज एसपी कार्यालय में सुनेगी लोगों की फरियाद। आयुक्त भागलपुर वंदना किनी बुधवार की दोपहर को नौगछिया एसपी कार्यालय में मड़वा के सॉफ्टवेयर इंजीनियर आशुतोष कुमार की हत्या के मामले में लोगों की फरियाद सुनेगी। बताते चलें कि आशुतोष की हत्या बीहपुर के थानेदार रंजीत मंडल व उनके ड्राइवर द्वारा बेरहमी से पिटाई कर पुलिस हाजत में कर दी गई। नौगछिया एसपी स्वप्नाजी मिश्रा ने कहा कि हर हाल में आरोपित थानाध्यक्ष व ड्राइवर को गिरफ्तार कर जेल भेजा जाएगा। किसी को भी कानून अपने हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जाएगी। नवगछिया गोपालपुर थाना क्षेत्र के दीक्षा आत्महत्या मामला, परिजनों ने लगाया हत्या का आरोप। गोपालपुर थाना क्षेत्र के गोसाई गांव में शिक्षिका दीक्षा के आत्महत्या के मामले को लेकर उनके परिजन पिता व बहन रंगरा थाना क्षेत्र के रंगरा निवासी ने मामले को लेकर नौगछिया प्रशासन से गुहार लगाया है। उन्होंने कहा है कि पुलिस प्रशासन जांच करे, यह आत्महत्या नहीं हत्या है, जिसमें ससुराल वाले ने हत्या कर उनके पुत्री को आंगन में सबको रख दिया गया था और उन्हें सूचना नहीं दी गई थी। ग्रामीणों की सूचना पर वे पहुंचे तो उन्होंने देखा कि उसका शव आंगन में पड़ा है।
मैं मदन मोहन मिश्र, पिता स्वर्गीय चोखेलाल मिश्र, ग्राम पोस्ट रंगरा, जिला भागलपुर का हूँ।
क्या घटना हुई है?
गोपनीय तरीके से खबर मिली, आपकी लड़की फांसी लगा करके मर गई है। यहाँ से हम लोग बच्चिया के साथ, बच्चियों के साथ, 2-3 बच्चियों के साथ, उसकी माँ के साथ गए देखने, तो आंगन में बच्चिया को सुलाया हुआ था। हम लोगों ने पूछा कि कैसे मरी, तो फांसी लगा करके मर गई। उसके गले में
रस्सी का काला
रस्सी का काला दाग था और वो माँ को कहती थी आकर के यहाँ, यहीं पर 1-2 महीने रहती थी। जब वो गोसाई गांव नहीं जाना चाहती थी, लेकिन 18 अक्टूबर को यहाँ से उसके पति जबरदस्ती लेकर के गए, चलो दुर्गा पूजा है, दुर्गा पूजा में आकर के पूजा करना, तुम ठीक हो जाएगी। प्राय वो मैंने गैस।
आपको क्या आशंका है? आपने क्या मतलब केस फाइल किया है, आपका क्या कहना है इसके बारे में?
और मेरा दावा है कि उसकी सास, जिसका नाम आशा कुमारी, आशा देवी और पति मनीष कुमार था, दोनों ने साजिश के तहत उसको मर्डर किया है।
दोनों ने हत्या कर दिया है।
हाँ,
आप क्या क्या गुहार लगाते हैं? आप क्या एसपी से?
मैं गुहार लगाता हूँ कि उचित कानूनी कार्रवाई करने की कृपा की जाए।
मेरी बेटी के इंसाफ मिले।
मेरे बच्ची के साथ इंसाफ हो।
अभी तक आपने मामले की किसको जानकारी दी है?
थाना गोपालपुर थाना अध्यक्ष प्रभारी।
अभी तक मामले में किसी की गिरफ्तारी या कोई कार्रवाई हुई है?
नहीं, गिरफ्तारी नहीं हुई है,
कोई कार्रवाई हुई है?
हमको नहीं मालूम।
फॉरेंसिक कुमारी, मेरा घर तिलका मांझी भागलपुर है। मेरी छोटी बहन थी दीक्षा, जिसकी हत्या कर दी गई है गोसाई गांव में। यहाँ हम लोग को बड़ी दीदी के माध्यम से मालूम हुआ कि उसका किसी ने मतलब हत्या कर दिया है फांसी लगाकर। लेकिन उसके बाद जब हम लोग दीक्षा को फ़ोन लगाए या उसके हस्बैंड को फ़ोन लगाए, कोई किसी का फ़ोन नहीं लगा। हम लोग को और डर हो गया कि कुछ सही में बात हो गया है। उसके बाद मेरी बहन बेटी एक और है उस घर में, उसको मोना को लगाए फ़ोन, तो वो भी।
आशुतोष हत्याकांड का मुख्य आरोपी दरोगा रंजीत का निजी चालक दबोचा गया। आशुतोष हत्याकांड में नौगछिया के एसपी स्वप्ना जी मिश्राम द्वारा गठित एसआईटी की टीम ने मुख्य अभियुक्त दरोगा रंजीत कुमार के निजी चालक मोहम्मद जहांगीर को नाथनगर से गिरफ्तार कर लिया है। मोहम्मद जहांगीर थाना क्षेत्र के विक्रमपुर नया टोला का रहने वाला है। आशुतोष की पिटाई करने में चालक की संलिप्तता थी। नौगछिया की एसपी स्वप्ना जी मिश्राम ने कहा कि सभी अभियुक्तों के विरुद्ध अनुसंधान पूर्ण कर चार्जशीट दाखिल किया जाएगा और मामले में स्पीडी ट्रायल चलवाया जाएगा। वहीं नौगछिया एसपी ने कहा कि इस कांड में अभी तक 3 अभियुक्त गिरफ्तार कर लिए गए हैं, जबकि मुख्य आरोपी रंजीत कुमार को जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। कृपया ध्यान दें कि अब खबर 1 मिनट के विज्ञापन के बाद प्रारंभ होगा। अब आपके शहर नवगछिया में पहली बार फ्लैक्स बैनर प्रिंट हाथों हाथ पाए। Flex print, light board, radium board, name plate, number plate, granite marble पत्थर पर खुदाई के लिए संपर्क करें। विनायक आर्ट, गौशाला रोड, पुरानी गैस ऑफिस के सामने, नवगछिया। मोबाइल 7295830773, 9304367170। विनायक। खाने में चाहिए टेस्ट घर पर मंगवा कर खाएं सुंदरम का खाना।
तो सुंदरम है बेस्ट। फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें।
8969339666। हमारा पता है
Maa Gayatri ply, first floor, auto stand, Naugachia, NH 31।
सभी तरह के फास्ट फूड जैसे roll, chowmein, momos, biryani, noodles, सभी तरह के चाइनीज फूड के लिए जरूर पधारें।
Sundaram fast food, Rajendra colony मोड़, स्टेशन के सामने, नवगछिया।
नवगछिया मतदान केंद्रों पर कोविड नियमों की उड़ती रही धज्जियां। मतदान के दौरान मतदाताओं में नहीं था कोविड का कोई डर। गोपालपुर विधानसभा में मतदान के दौरान कोविड-19 को लेकर चुनाव आयोग के द्वारा निर्धारित किए गए गाइडलाइन का कहीं भी 100% पालन नहीं हो पाया। सुबह 7 बजे मतदान शुरू होने के साथ ही मतदान केंद्रों पर उमड़ी मतदाताओं की भीड़ ने कोविड नियमों की धज्जियां उड़ाकर रख दिया। मतदान के दौरान मतदाताओं ने किसी ने भी बूथ पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं किया। हालांकि बूथों पर सुरक्षा में तैनात सुरक्षा बल एवं स्टेटिक दंडाधिकारी के द्वारा मतदाताओं को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए कहा भी जा रहा था, लेकिन इसके बाद भी लोग नहीं मान रहे थे। हालांकि बूथ पर मतदाताओं की थर्मल स्क्रीनिंग की जा रही थी, हैंड सैनिटाइज कर ग्लव्स भी दिया जा रहा था। मतदान के दौरान जमुनिया बूथ संख्या 85 एवं 86 पर 3 कतार में मतदाता खड़े थे, जिसमें न तो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो रहा था, न ही किसी ने मास्क पहने थे। नवगछिया के रंगरा में ट्रक के चपेट में आने से नारायणपुर के कपड़ा व्यवसायी की गई जान। रंगरा के राष्ट्रीय राजमार्ग 31 पर कटरिया ओवरब्रिज के पास एक ट्रक के चपेट में आने से कपड़ा व्यवसायी की जान चली गई। मृतक की पहचान नारायणपुर के मथुरापुर निवासी ओम जी ठाकुर के रूप में की गई। पुलिस ने नवगछिया अनुमंडलीय अस्पताल में सबका पोस्टमार्टम कराकर परिजनों को सौंप दिया। रंगरा तेज रफ्तार ट्रक ने बाइक सवार को कुचला, मौके पर गई जान। रंगरा ओपी थाना क्षेत्र के राष्ट्रीय राजमार्ग 31 पर चापर ढाला के समीप एक तेज रफ्तार ट्रक से कुचलकर 28 वर्षीय युवक की जान चली गई। युवक की पहचान रंगरा ओपी थाना क्षेत्र के सदुआ दियारा निवासी सुरेश सिंह के रूप में की गई। देर रात घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने युवक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए नवगछिया अनुमंडलीय अस्पताल भेज दिया, जबकि युवक की शिनाख्त देर रात ही घटनास्थल पर स्थानीय लोगों ने की। घटना के बाद मौके से ट्रक चालक ट्रक को लेकर भागने में सफल रहा। जानकारी मिली है कि सदुआ गांव में एक शिव गुरु परिचर्चा का आयोजन किया गया था। परिचर्चा में मदरौनी के एक भजन गायक भी शामिल हुए थे। सुरेश उसी भजन गायक को उसके घर पहुंचाने के लिए गया था और उसे घर पहुंचाकर वापस अपने घर लौट रहा था। नवगछिया का एकमात्र ऐसा स्थान जहां शादी विवाह मनाने का है संपूर्ण समाधान, होटल फूड प्लाजा के सोना ओपन मैरिज गार्डन, नवगछिया का सबसे सस्ता और सबसे उत्तम व्यवस्था के साथ, जहां उपलब्ध है एसी नॉन एसी कमरे, मंडप, buffet counter, high tea, DJ floor, rotation light के साथ सभी आधुनिक व्यवस्था आपके लिए। आइए, आपका इंतजार है। होटल फूड प्लाजा के सोना मैरिज गार्डन, 0 माइल, Naugachia, Bhagalpur. संपर्क सूत्र 9661904817, 7992499821। खाने में चाहिए टेस्ट, घर पर मंगवा कर खाएं सुंदरम का खाना।
तो सुंदरम है बेस्ट। फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें।
8969339666। हमारा पता है
माँ Gayatri ply, first floor, auto stand, Naugachia, NH 31।
सभी तरह के फास्ट फूड जैसे roll, chowmein, momos, biryani, noodles, सभी तरह के चाइनीज फूड के लिए जरूर पधारें।
Sundaram fast food, Rajendra colony मोड़, स्टेशन के सामने, नवगछिया।
Naugachia सहित आसपास के लोगों के लिए खुशखबरी, अब एक फोन घुमाओ घर पर सामान पाओ। अब बाजार जाकर ही राशन खरीदने की क्या है जरूरत, जब ओई मार्ट है आपके लिए तैयार। ओई मार्ट के मोबाइल ऐप व वेबसाइट से करें खुलकर खरीदारी, पाएं होम डिलीवरी। संपर्क करें 8340371787, 7325052437।
अब आपके शहर नवगछिया में पहली बार फ्लैक्स बैनर प्रिंट हाथों हाथ पाए। Flex print, light board, radium board, name plate, number plate, granite marble पत्थर पर खुदाई के लिए संपर्क करें। विनायक आर्ट, गौशाला रोड, पुरानी गैस ऑफिस के सामने, नवगछिया। मोबाइल 7295830773, 9304367170।